Hi guys, welcome to Max Knowledge. दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही अलग होने वाला है क्योंकि आज की टॉपिक बड़े मज़ेदार है। ये आप सभी से भी जुड़ी टॉपिक है क्योंकि आप सभी इससे ज़रूर जुड़े होंगे, मुझे ऐसी उम्मीद है। अब आपके मन में एक बात आ रही होगी कि आज मैं इसे क्यों लेके आया हूँ, क्योंकि आज का वीडियो इसी पर आधारित है, क्योंकि आजकल ये Lays chips बहुत सुर्खियों में है। क्यों सुर्खियों में है, क्यों इस कंपनी को भारत में झटका लगा है, इस पर हम लोग से क्या इससे मतलब है, या हम लोगों को क्या असर पड़ेगा, इसे जानेंगे। तो सबसे पहले आप जान लीजिए इसकी कंपनी का नाम है pepsico. आप पीछे देखेंगे भी इसके पीछे तो लिखा है Pepsico india. तो जो pepsico, वैसे तो ये अमेरिका कंपनी है, लेकिन हर देश में इसका, कई देश में इसका प्रोडक्ट बनता है और वहाँ बिकता है। तो इसको, इसकी कंपनी का नाम है pepsico, जो इस Lay's वैरायटी, जो इसका नाम है इस चिप्स का, Lays chips इसको बनाती है, potato chips है। तो आज इसी को हम जान लेते हैं कि ये कैसे, क्या इसका इस समय क्यों सुर्खियों में है। सबसे पहले इसकी कंपनी को जान लेते हैं। ये कंपनी है pepsico, ये इसकी कंपनी है जो कि Lay's जो वैरायटी उसके चिप्स का, वो Lay's बनाती है। कौन बनाता है? pepsico. क्या बनाती है? Lay's बनाती है, ये चिप्स बनाती है। लेकिन अब देखिए, इस तरह का आप कहेंगे और कोई चिप्स क्यों नहीं बना पाता है, इसकी खासियत है। आज पहले उसी, उसी को भी जानेंगे कि कोई और क्यों नहीं ऐसा चिप्स बना लेता है। नकल तो कोई भी कर सकता है, इसमें क्या क्या पड़ा है, इसमें कैसे बना है, एक्सपेरिमेंट किया जा सकता है और इस तरह बनाया जा सकता है। लेकिन होता क्या है दोस्तों कि ये जो चिप्स बनाती है एक अलग वैरायटी के आलू से बनाती है, पोटैटो को। वैसे तो आप देखेंगे कि अभी आप सर्च करेंगे कहीं भी तो आप ये सर्च कीजिए कि आप घर पे ही इस तरह के आलू, सॉरी, इस तरह का चिप्स कैसे बनाएं, तो आपको उसमें कई वीडियो आएंगे, कई तरीका बताया जाएगा कि ऐसे बनाइए, वैसे बनाइए, एकदम इस तरह से बन जाएगा, एकदम बहुत टेस्टी बनेगा। लेकिन नहीं, इनका जो आलू रहता है बहुत अलग रहता है, वो दूसरा आलू रहता है। अब आप कहेंगे तो वो आलू लेके बना लें, बस सब बन जाएगा। नहीं, ये आलू और किसी को नहीं मिलेगा जिस आलू से बनाती हूँ। ये अलग वैरायटी का आलू है। ये pepsico कंपनी इसका खुद विकसित किया इस आलू को, और उस आलू से तब ये Lay's बनाता है। उस आलू का नाम है F C five, F C five ये आलू है, आलू की वैरायटी है Fc5। इस आलू की एक खासियत ये है कि बहुत अच्छा आलू होता है। इसमें जो आर्द्रता होती है आलू की में वो बहुत कम होती है, बहुत अच्छा माना जाता है। इसका स्वाद भी इसका बहुत अच्छा होता है, इसकी गुणवत्ता अच्छी होती है। इसलिए pepsico कंपनी ने इस तरह का आलू का विकसित किया, इस तरह का आलू बनाया और उसको केवल खुद ही यूज करती है Lay's बनाने के लिए। और ना इसका कोई उत्पादन कर सकता है और ना कोई इसे बेच सकता है, ना खरीद सकता है। बेचेगी तो बस pepsico कंपनी ही बीज बेचेगी और खुद ही ये खरीदेगी और किसी को खरीदने भी नहीं देगी।
यही मामला यहाँ फंस रहा है इस समय, ये इसी वजह से ये सुर्खियों में है कि कैसे ये केवल एक खुद ही इसका उत्पादन करे और किसी को न बेचने दे न खरीदने दे, यही मामला है। तो चलिए जानते हैं। अब आपको ये समझ गए होंगे कि कौन बनाता है। Pepsico कंपनी Lay's को बनाती है, Fc5 आलू से बनाती है, ये केवल इसी के पास ये वैरायटी आलू की है। अब ऐसे में आप कहेंगे कि ऐसे तो अब कोई भी, इतने वर्कर हैं, कोई भी इनका आलू एक भी चोरी कर लिया और ले जाके बाहर उसे कहीं लगा दिया, उसका उत्पादन किया, एक से दो हुआ, दो से तीन हुआ, ऐसे बढ़ता गया, उत्पादन बढ़ता गया, कोई भी तो इसको आसानी से कर सकता है ऐसे आलू का, लेकिन नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? इस कंपनी भी बहुत चालाक होती है। कंपनी क्या करती है, ये Pepsico कंपनी ने भारत मतलब अलग-अलग देशों का अलग-अलग है, भारत में क्या किया इसने कि Petent करा लिया, और वही Petent अभी समझिए क्या होता है, Petent अभी बताएंगे। Petent करा लिया, इस Petent अब इनका एक रजिस्ट्रेशन हो गया कि इस तरह का आलू और कोई नहीं बना सकता, केवल यही कंपनी बनाएगी और कोई इसका उत्पादन नहीं करेगा, न कोई किसी को बेचेगा न खरीदेगा। खरीदेगी तो यही कंपनी खरीदेगी, किसी को देगी तो यही देगी और किसी को नहीं देगी, बिना इसकी अनुमति कोई कुछ नहीं कर सकता। अगर कोई करेगा तो उस पर कार्रवाई हो जाएगी। तो ये इसने Petent करा लिया, लाइसेंस बनवा लिया, एक तरह से आप समझिए इसने अपना Petent बनवाया और वही Petent क्या हुआ, इस समय निरस्त कर दिया गया है। Petent किस लिए बनवाया था कि इसका कोई उत्पादन न कर सके इस आलू का, जो कि बहुत बहुत ज़रूरी है, बहुत महत्वपूर्ण है इनके लिए। नहीं तो अगर ये आलू नहीं मिलेगा तो ये Lay's ऐसा नहीं बना पाएंगे, और ऐसा अगर दूसरा कोई बना लेगा तब इनका क्या बात ही रह जाएगी, सब इनका ख़त्म, मेहनत ख़त्म। इसलिए इसने Petent कराया। Petent का मतलब है कि कोई और इसको चोरी नहीं करेगा और इसका कोई उत्पादन नहीं करेगा। अब है हाल में अभी क्या हो रहा है कि इनका Petent रद्द कर दिया गया है। कौन किया है, क्यों किया है, इसे भी जानेंगे। इनका Petent जो है P P P P V F R एक प्राधिकरण है, जिसका मतलब है, इसे भी समझ लीजिए, protection of plant variety and farmer right act है। एक प्राधिकरण है जिसके तहत इसने क्या किया, इस प्राधिकरण ने इनका जो Petent लाइसेंस था, आप एक तरह समझिए Petent इस आलू पे, आलू के उत्पादन के लिए जो इसने Petent बनवाया था, वही लाइसेंस इसने निरस्त कर दिया है कि आप जो जिस पर आपको इतना घमंड था कि इस आलू का उत्पादन अब कोई नहीं कर सकता है, लीजिए हम उसका लाइसेंस अब निरस्त कर दे रहे हैं। अब आप कहेंगे कि Petent होता क्या है, पहले सबसे पहले तो आप में यही कन्फ्यूजन होगा, अभी उससे भी बताएंगे। अभी क्या आप ये समझिए कि एक तरह का लाइसेंस होता है कि कोई इसका उत्पादन न कर सके। इसने Ppvfr यानी कि plant protect protection of plant variety and farmer right act, इसने क्या प्राधिकरण ने इनका जो Petent था उसे निरस्त किया।
और अब इसको झटका लग गया कंपनी को। अब कंपनी से कह रही है कि गलत किया गया मेरे साथ, ये वो सब बता रही है कंपनी। तो अब ये समझिए कि Petent क्या होता है, अब इसे समझ लीजिए। होता क्या है दोस्तों, जब भी कोई बड़ी कंपनी होती है, कोई भी बड़ी संस्था होती है या कोई व्यक्ति, जब वो कोई अपना पर्सनल कोई चीज़ उत्पादन करता है या उसका निर्माण करता है, विकसित करता है, तो वो अपना Petent करा लेता है उस सामान पर, उसके प्रोडक्शन पर, उसके प्र, प्रक्रिया पर, उसके उत्पादन पर, उस पर Petent कराया। इसका मतलब हो जाएगा कि मैंने जो सामान बनाया खुद से और अकेले बनाया, नया बनाया है कुछ कि कोई और न इसको बना सके, तो वो क्या करता है, Petent कराता है। Petent जैसे वो करा लेगा, अब मेरा देख कर वो सामान कोई और नहीं बनाएगा और कोई बना के बेचेगा नहीं और कोई उसे चुरा नहीं सकता। अगर ऐसा कोई करता है, कोई मेरा देख के सामान अगर उसी तरह बना लेता है, तो मैं उस पर कार्रवाई कर सकता हूँ। आप एक नाम सुने होंगे कॉपीराइट क्लेम। कहीं से आप गूगल से कहीं से भी कोई इमेज लिए, कोई वीडियो लिए, आप उसे लिए और उसे यूज कर लिए, तो वो क्या होगा, क्लेम चला जाएगा कि आप किसी की सामान को चुराए हैं या आप किसी के सामान को देखकर उसकी डिज़ाइन को आप देख के अपने तरह उसी तरह डिज़ाइन आप भी बना लिए। अब जैसे मैं मार्कर बनाया, मान लीजिए दुनिया में मार्कर है ही नहीं और लिखने का और माध्यम है लेकिन मार्कर नहीं है, तो मैंने सोचा कि अगर मैं इस तरह का कोई सामान बना दूं जिसमें इंक हो, फिल की जाती हो और उसे वाइट बोर्ड पर लिखा जा सके, हाथ से भी उसे अच्छे से ग्रिप हो उसमें, तो इस तरह से मैंने एक मार्कर बनाया और उसमें मैंने सोचा कि इसमें इंक भरूंगा तो मैं इस साइड से लिख सकता हूँ। अब ये सोच लीजिए एक तरह से मैंने एक खोज की। वैसे तो लिखने का कई माध्यम है लेकिन इस तरह का नहीं बनाया। तो अब जब मैं इसका Petent करा लूँगा तो अब और कोई इसको नहीं बना पाएगा। अब बनाना तो आसान है, अब कोई भी इतना टेक्नोलॉजी बढ़ गई है, आने वाले समय में और बढ़ जाएगी, तो कोई इस तरह का बना सकता है। लेकिन जब मैं Petent करा लूँगा तो अब कोई नहीं बनाएगा। क्यों नहीं बनाएगा? क्योंकि इसका मैंने Petent कराया है, इसकी डिज़ाइन कोई नकल नहीं कर सकता, इस वैरायटी का जो लिखने का सामान है वो कोई नहीं बना सकता। ठीक वही यहाँ Pepsico कंपनी ने Petent करा लिया है कि Fc5 जो वैरायटी का जो आलू है ये अब और कोई नहीं बना पाएगा। जैसा कि आप जानते हैं ये जो lays है, इस पर आप देखेंगे इस पर बना भी है, पोटैटो बना है कि, और आप जानते भी हैं कि potato chips है ये, और कोई पूछता भी होगा तो आप बताते भी होंगे पोटैटो से बना है, कैसे बना है। लेकिन आपने कभी सोचा है कि किस आलू से बनता है? चाहे जो आलू उठा लें नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि Fc5 से ही बनेगा, ये उसी से बनता है ये lays, और कोई इसे बना नहीं सकता। मसाला तो कोई भी इसमें समझ सकता है कि कौन कौन सा मसाला है, ये वो उनका जो सीक्रेट रहता है ये सब, तो उसी तरह। लेकिन इनका मेन यही चीज़ है पोटैटो, बस ये पोटैटो लीक ना हो पाए कोई नहीं बना पाएगा। तो ये Pepsico कंपनी ने अपना एक आलू बनाया जिससे ये lays बनाती है। ये इसी lays का इसने क्या किया, इंडिया में Petent करवाया, और वही Petent अब जाके Ppvfr ने निरस्त कर दिया है कि अब आपका Petent रद्द करते हैं, अब कोई भी इसका उत्पादन कर सकता है इस आलू का, अभी तक कोई नहीं कर सकता था। अब आप ये कहेंगे ऐसी स्थिति क्यों आई, ऐसा इस कंपनी के साथ क्यों किया गया? एक तरह से ये भी कहा जाए कि इस कंपनी ने अपना विकसित किया, अपना वो कर रही थी, ना किसी को देना चाहती थी, नहीं की। एक नज़रिए से देखेंगे तो कंपनी भी ठीक है, एक नज़रिए से देखेंगे तो कंपनी ख़राब भी है। हुआ क्या दोस्तों, हाल ही में एक कृषि कार्यकर्ता है, उन्होंने इस पर कार्रवाई की, जिसका नाम है कविता गुरुग्रांती। गुरुग्रांती जी ने क्या किया, इस पर कार्रवाई की, इसके विरोध में गई और उसके चलते Ppvfr ने इनका Petent निरस्त किया। क्यों किया, इतना आसानी से तो कर नहीं देगी किसी कंपनी का, इतनी बड़ी कंपनी है। हुआ क्या दोस्तों, 2019 में गुजरात में एक मामला घटित हुआ। वहाँ पे क्या हुआ कि वहाँ पे 4-5 किसान क्या थे, लगभग 4-5 किसान थे, उन्होंने इस Fc5 variety के आलू का उत्पादन कर दिया। अब वो कैसे किया इसके बारे में पूरी जानकारी तो नहीं है, लेकिन इतना पता है कि इसमें कंफर्म नहीं हो पा रहा है कि इन्होंने ये उत्पादन गलती से किया या जानबूझकर किया। अब मैं ही अगर दुकान पे जाऊं, मैं कहूं कि आप मुझे बीज के लिए, मतलब उसको उत्पादन के लिए आलू दे दीजिए, वो मुझे आलू दे दिया और बता दिया कि ये वैरायटी है और मुझे पता नहीं कि कौन सी वैरायटी है, तो मैं ला के उसका उत्पादन कर दूंगा। लेकिन जिसे पता रहेगा वो तो जान जाएगा नहीं किस वैरायटी का आलू है। तो ये भी हो सकता है किसानों ने क्या किया, ये आलू लिया, इसका उत्पादन कर दिया। अब ये बात कंपनी को पता चल गई कि अरे हमारे अनुमति के बिना ये कैसे उत्पादन कर दिए, हम तो अनुमति दिए ही नहीं। तो इस कंपनी ने क्या किया, अपना गया, अपना Petent दिखाया, देखिए मेरा लाइसेंस बना है, इस तरह का कोई उत्पादन नहीं कर सकता। इन्होंने कर दिया गुजरात में इस वैरायटी के आलू का। तो इन पर ऊपर क्या हुआ, किसानों के ऊपर क्या हुआ, मुकदमा हो गया। जितने भी किसान थे 3-4, उन पर ऊपर मुकदमा हुआ। बात बहुत गंभीर हो गई कि एक किसान के ऊपर भी मुकदमा कर दिया गया। किसान जो खुद उत्पादन करता है उसी लिए वो जाना जाता है, लोगों का पेट भरता है, उस पर मुकदमा कर दिया गया केवल इसलिए कि उसने उत्पादन कर दिया आलू का। इसलिए बात इसके हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क तक पहुंच गई, Pepsico तक, वहाँ जो उसका हेडक्वार्टर है। तो ऐसे में क्या किया गया, बाद में इसका Pepsico ने जब इस पर जोर पड़ा तो Pepsico ने ये कहते हुए अपना मुकदमा वापस किया कि अच्छा ठीक है चलिए हम आपको माफ़ करते हैं, लेकिन कुछ शर्त रखी और शर्त को उन्होंने उसे बताया। अब आपके मन में ये आती होगी कि जब Pepsico का ये lays जो चिप्स है इसे बनाने के आलू की ज़रूरत पड़ती है तो वो आलू कहाँ से आता है? जब ये ना किसी को बनाने देता है, न बेचता है, न किसी और से खरीदेगा, तो इसके पास ये आलू आता कहाँ से है, ये भी जान लीजिए। इसमें एग्रीमेंट होता है इस कंपनी से कुछ किसानों के साथ कि वो किसान क्या करेंगे, इस Fc5 variety के उस किसान को ये बीज देगा कंपनी कि आप इसका उत्पादन कीजिए, और हाँ जब उत्पादन हो जाएगा, पहले तो आप जो बीज दिए आप वो किसी और को नहीं दे सकते, और इसके अलावा जब उत्पादन हो जाएगा तो आप जब इसे बेचेंगे तो और किसी को नहीं बेचेंगे, बेचेंगे तो केवल यहीं जाकर Pepsico में ही बेचेंगे और किसी को नहीं बेचेंगे। यही एग्रीमेंट होता है। तो इसी एग्रीमेंट की बात शर्त की वहाँ उन गुजरात के चार पांच किसानों के साथ, आप चाहें तो मेरे साथ आ सकते हैं, आप इसका उत्पादन कर सकते हैं। जब इन पर जोर पड़ा लोगों का, तब कंपनी ने इनसे कहा गुजरात के किसानों से, आप हमारे साथ आ सकते हैं, आप इसका उत्पादन कीजिए, लेकिन आप बेचेंगे तो सिर्फ मुझे ही। ये सब बातें थी। इस तरह से जब वहाँ पे उनका मुकदमा वापस हो गया, अब जाके यही बात आ रही है। जो कविता कुरुगंती जी हैं उन्होंने क्या किया, Ppvfr को जोड़ दिया, इस पर जोर दिया। तब इसने क्या किया, Ppvfr ने इनका Petent ही निरस्त कर दिया कि अब Fc5 variety का जो आलू है इसका कोई भी उत्पादन कर सकता है। तो ये जो आप लोग देखे हैं, जो आप अक्सर खाया करते हैं lays Pepsico कंपनी का, आपको पता चल गया होगा कि ये किस आलू से बनता है और इसके पीछे क्या अभी तक ये इसमें छुपा था, इसमें राज क्या छुपा था कि कोई और को ये Fc5 variety का आलू उत्पादन नहीं करने देता है। तो ये सब बातें थीं जो कि इस समय बहुत सुर्खियों में थी, तो मैंने सोचा आपके साथ ये शेयर करूं। अच्छा, जो Petent होता है ये दो तरह का होता है, एक उत्पादन के लिए होता है, एक प्रक्रिया के लिए होता है। तो यहाँ जो था उत्पादन के लिए जो Petent था, एक तरह से रजिस्ट्रेशन था, पेपर लाइसेंस था, वही लाइसेंस जिसके बल पे जाके कोर्ट में दिखा देते थे कि इनके ऊपर चार पांच किसान उनके ऊपर केस करो, इसने मेरा आलू का उत्पादन किया है, तो वो केस हो जाता था, उन पर मुकदमा हो जाता था। लेकिन अब यही जब फाड़ के फेंक दिए, इनका Petent ही निरस्त कर दिए, तब ये इतना हिकड़ी नहीं दिखा पाएंगे Pepsico कंपनी। तो इस तरह से कंपनियां जाल बिछाती हैं। एक तरह से आप देखेंगे इनके नज़रिए से तो आपको वो भी ठीक लगेगा, लेकिन अगर आप किसान के नज़रिए से देखेंगे तो आपको ये गलत लगेगा कि ऐसा Petent कराया गया था। तो I hope कि आपको ये मामला पूरे अच्छे से समझ में आया होगा कि क्या है ये Petent, कैसे Pepsico कंपनी का Petent इस समय निरस्त किया गया था उस हाल ही में, और क्या हुआ था 2019 में जो किसानों के साथ ये घटना घटी थी। तो ये सब मामला था। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और इसी तरह की मज़ेदार वीडियो आती रहती हैं, जैसे currentaffair की आ गई, GK GS current affair, economic, geography और डिफेंस से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर हम आएंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, thank you. अभी के लिए मैं ये ले जाता हूँ।